सुमित जब शिमला घूमने गया तो उसे वहां की पहाड़न लड़की रीना से प्यार हो गया। गांव की साधारण लड़की रीना को सुमित अपने साथ ब्याह कर शहर ले आया। उसके ससुराल में उसकी सास और उसका पति था। नई नवेली बहू रीना ने ससुराल में आते ही घर की सारी जिम्मेदारियां संभाल ली। ब्याह के बाद अपनी पहली रसोई में रीना ने सबके लिए हलवा बनाया, जिसे खाकर उसकी सास और पति ने उसकी खूब तारीफ की। वाह वाह बहू, क्या हलवा बनाया है। फिर दिन में उसने दाल चावल बनाए और अब बारी थी डिनर में सब्जी और रोटी बनाने की। रात को सब्जी बनाकर उसने आटा लगाया और घबराते हुए रोटी बेलने लगी। अरे रीना, ये क्या लूलपंती कर दी, ये रोटी भी गोल नहीं बनी। बचपन में माँ ने मुझसे कितना कहा था, बेटी गोल रोटी बनाना सीख ले, सीख ले, सीख ले, सीख ले बेटी, नहीं तो सास गालियां देंगी। तब माँ की सुन ली होती तो आज ये दिन न देखना पड़ता। यहाँ तो गोल छोड़कर हर शेप की रोटी बन रही है। रीना बेटा, अब जल्दी से अपना कोई जुगाड़ लगा, कैसे खिलाऊं अपनी सास और पति को गोल गोल रोटी। हाँ आइडिया। फिर रीना जल्दी से टेढ़ी मेढ़ी रोटी बेलती है और उस पर गोल छोटी प्लेट रखकर उसे गोल आकार में काट लेती है। आहा, क्या गोल रोटी बनकर तैयार हुई है। वाह रीना वाह, सचमुच तेरे जुगाड़ का भी जवाब नहीं। लेकिन ऐसे उसे रोटी बनाने में काफी देर हो गई। बाहर खाने के टेबल पर बैठा उसका पति और सास उसकी रोटी का इंतजार करने लगे, लेकिन तभी रीना की रसोई का गैस सिलेंडर भी खत्म हो गया।
अरे रीना कहाँ रह गई? जल्दी रोटी लाओ ना।
जी जी अभी लाई। हे भगवान, अब इस गैस सिलेंडर को भी आज ही खत्म होना था। उधर माँ जी और ये रोटी का इंतजार कर रहे हैं। अब क्या करूं? अब यूं खाने के लिए बैठे को बीच में सिलेंडर के लिए उठाना सही नहीं होगा, और फिर वो दोनों क्या सोचेंगे कि कैसी गवार बहू लाए जिसे सिलेंडर तक लगाना नहीं आता। रीना रीना चल चल, अब तू फिर से अपना कोई जुगाड़ लगा। उफ, इस बीमारी सिलेंडर से अच्छा तो अपने गांव का चूल्हा होता है। चूल्हा, हाँ चूल्हा। इतना कहकर रीना छत पर रखी कुछ लकड़ियां ले आती है। फिर चार ईंटों का चूल्हा बनाकर उसमें रोटी सेकती है और फिर गर्मा गर्म रोटी पकाकर सबको खाने को देती है। फिर अगले दिन सुबह सरला अपनी बहू की मदद के लिए रसोई घर में जाती है तो देखती है कि उसकी बहू बर्तन राख से धो रही होती है। अरे बहू, ये क्या कर रही है? तू राख से बर्तन धो रही है? हाँ माँ जी, अभी देखिएगा सारे बर्तन कैसे चमक जाएंगे। अरे हमारे गांव में तो साबुन कहाँ होता था, हम तो राख से ही बर्तन धोते थे। बर्तन में भी चमक आ जाती है, साथ ही साबुन के पैसे भी बच जाते हैं। हाँ हाँ वो सब तो ठीक है, पर एक बात बता, तू ये राख लाई कहाँ से? अब क्या बताऊं मैं आपको, कल रात को जब आप डिनर कर रहे थे तो सिलेंडर खत्म हो गया था और खाने के बीच से आपको उठाना मुझे सही नहीं लगा, इसीलिए मैं छत पर रखी लकड़ियां ले आई और चार ईंट से चूल्हा बनाकर आप लोगों के लिए रोटियां सेक दी। हे भगवान, बहू तुझे पता भी है लकड़ियां कितनी महंगी हैं। वो लकड़ियां तो मैंने लोहरी पर जलाने के लिए रखी थी और तूने उनसे चूल्हा ही जला दिया। अरे माँ जी, खाना खाओगी तभी तो लोहड़ी देख पाओगी ना।
अरे मेरी जुगाड़ू बहू, घर पर एक और सिलेंडर भरा हुआ रखा था, तू उसे लगा लेती ना। माँ जी, आप तो जानती ही हैं, मुझे सिलेंडर लगाना नहीं आता और खाने के बीच आप लोगों को उठाना ज़रूरी नहीं समझा। हाँ कह तो तू बिल्कुल सही रही है। मैं तो भूल ही गई थी कि मेरी बहू को तो सिर्फ़ जुगाड़ लगाना आता है, दिमाग चलाना तो उसे आता नहीं। ये कहकर सरला वहाँ से चली जाती है। फिर एक दिन सुमित को ऑफ़िस जाने के लिए देर हो रही होती है तो वो जल्दी में नाश्ता करता है कि तभी पास में रखा पानी का गिलास उसके फ़ोन पर गिर जाता है।
ओ नो, ये क्या हो गया?
क्या हुआ सुमित जी?
मेरे फ़ोन में पानी चला गया है और अब ये एक हफ़्ते के लिए बंद हो जाएगा। मेरी तो इंपॉर्टेंट मीटिंग्स थी, साथ ही मुझे अपने क्लाइंट्स को कॉल भी करना था। कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूँ।
आप चिंता मत कीजिए, मैं आपका फ़ोन एक दिन में ठीक कर दूँगी। तब तक आप मेरा फ़ोन इस्तेमाल कर लीजिए।
क्यों? तुम क्या एक दिन में कोई जादू करने वाली हो क्या? अच्छा मुझे देर हो रही है। तुम जल्दी अपना फ़ोन दो, मैं उसमें अपनी सिम लगा लेता हूँ।
सुमित के ऑफ़िस जाते ही रीना उसके फ़ोन को आटे के कनस्तर में डाल देती है। अगले दिन रीना सुमित को उसका फ़ोन देती है तो वो जैसे ही फ़ोन ऑन करता है तो वो पहले की तरह ही काम करना शुरू कर देता है।
अरे वारी ना अब तुमने कौन सा जुगाड़ लगाया इसे ठीक करने में?
जी, आपके फ़ोन में थोड़ा पानी चला गया था, इसलिए मैंने इसे सुखा दिया आटे के कनस्तर में डालकर। इसी तरह से रीना हमेशा किसी न किसी तरह अपना जुगाड़ लगा ही देती थी और अपने घर वालों की मदद किया करती थी। ऐसे ही कई महीने बीत जाते। फिर एक दिन सरला मच्छरों को भगाने के लिए कछुआ छाप का धुआँ सारे घर में कर देती है, जिससे कि सुमित का गला बंद हो जाता है और वो कुछ बोल नहीं पाता। सुमित जी, आज संडे है, बताइए तो आज आपके लिए खाने में क्या बनाऊँ? सुमित कोई जवाब नहीं देता। कब से पूछ रही हूँ आप, कुछ बोलते क्यों नहीं? इसके बाद सुमित उसे एक पेपर पर लिखकर देता है कि घर में माँ ने कछुआ छाप जलाई थी, मुझे उससे बहुत एलर्जी है, जिस वजह से मेरी आवाज़ बंद हो गई है और अब इसे खुलने में तीन चार दिन लग जाएँगे। क्या? तीन चार दिन? आप देखिए मैं आपका गला एक दिन के अंदर ही कैसे ठीक कर देती हूँ। मैं अभी आपके लिए काढ़ा बना कर लाती हूँ, उसे आप दिन में दो से तीन बार पियेंगे ना तो जल्दी से ठीक हो जाएँगे। ये कहकर रीना किचन में काढ़ा बनाने चली जाती है। दूसरी तरफ़ सरला को याद आ जाता है कि उसके बेटे को तो इस धुएँ से एलर्जी है। हे राम, आज मेरे बेटे को मेरी भूल की वजह से काढ़ा पीना पड़ेगा। वो किचन में जाती है और रीना से कहती है, अरे बहू, ये तू क्या कर रही है? सुमित को जब तक डॉक्टर की दवाई दिलवा कर नहीं लाएँगे वो ठीक नहीं होगा। तुम्हारा ये काढ़ा किसी काम का नहीं है। माँ जी, ये काढ़ा बहुत ही कमाल की चीज़ है। आप बस मुझे एक दिन का वक्त दो। अगर एक दिन में इनकी आवाज़ वापस नहीं आती तो फिर हम इन्हें डॉक्टर के पास ले जाएँगे। सरला के लाख समझाने के बावजूद भी रीना उसकी एक नहीं सुनती और अपने पति को दिन में दो तीन बार काढ़ा बनाकर पिलाती है। अगली सुबह जब सुमित सोकर उठता है तो उसकी आवाज़ वापस आ चुकी होती है।
अरे वाह, क्या कमाल है रीना तुम्हारे जुगाड़ में। इतनी जल्दी तो मैं डॉक्टर की दवाई से भी ठीक नहीं हो पाता, जितनी जल्दी इस काढ़े से हो गया। देखा माँ, तुमने रीना के जुगाड़ का कमाल।
हाँ हाँ बेटा, तू सही कह रहा है। तेरी आवाज़ तो पहले की तरह ही ठीक हो गई। मानना पड़ेगा बहू के जुगाड़ को। ये इस बार भी काम आ ही गया। अब तो मुझे बहू के जुगाड़ पर पूरा भरोसा हो गया है। ये हमें हमेशा सही फल ही देता है। तो मान गए ना आप लोग मेरे जुगाड़ को कि ये कोई नुकसान नहीं देता और हमेशा सही वक्त पर काम आता है? <laughs> हाँ हाँ मेरी जुगाड़ू बहू। ये कहते ही सभी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं।
रोहन, बेटा कृष्णा का फ़ोन आ रहा है। बहुत दिनों से उसने एक रिश्ता बताया हुआ है तुम्हारे लिए। ऐसा करते हैं, कल चलते हैं। ओफो पापा, इतनी जल्दी भी क्या है? अभी तो मेरी घूमने फिरने की उम्र है। ये शादी के नाम पर बेड़ी से मत बांधिए मुझे।
चुप कर जा रोहन, कृष्णा तेरी बड़ी बहन है। उसने कुछ सोच समझ कर ही ये रिश्ता बताया होगा ना? तुझे पता है, कानपुर के जाने माने लॉयर हैं लड़की के पापा, और लड़की भी लॉ पढ़ रही है। एक बार चल के तू देख तो ले, अगर लड़की पसंद ना आए तुझे तो रहने देंगे, ठीक है? ये सच था कि रोहन फ़िलहाल शादी नहीं करना चाहता था, लेकिन फिर भी अपने माता पिता के ज़ोर देने पर वो अगले दिन लड़की के घर चला गया। लड़की का नाम कीर्ति था। कीर्ति के पिता कितने बड़े आदमी थे, ये उनका घर देखकर ही पता चल रहा था।
दीदी यार, ये कहाँ से लेके आई हो? इनकी हैसियत देखकर तो नहीं लगता कि ये हमसे रिश्ता जोड़ेंगे। फालतू में बेइज्जती हो जाएगी।
तू चुप कर। लड़की के पिता तेरे जीजा जी को बहुत मानते हैं और तेरी फ़ोटो देखने के बाद इन्होंने ही बात शुरू की थी। तो तू फालतू की बातें मत सोच और चुपचाप बैठा रह, समझा? रोहन की बहन कृष्णा बिल्कुल ठीक कह रही थी। असल में रोहन पहली नज़र में ही कीर्ति के पिता को पसंद आ गया था और अब बारी कीर्ति को पसंद करने की थी।
दीदी, ये ये तो नहीं, मैं इससे शादी नहीं करूँगा।
इतना कहकर रोहन गुस्से से उठा और वहाँ से बाहर चला गया। असल में कीर्ति का रंग काफ़ी दबा हुआ था। रोहन ने कीर्ति का चेहरा देखने के बाद उसके बारे में कुछ और जानने की कोशिश तक नहीं की। रोहन को जाते देखकर कीर्ति की आँखों से आँसू बहने लगे। रोहन सीधा जाकर अपनी गाड़ी के पास खड़ा हो गया। तभी उसकी बहन कृष्णा वहाँ आई और उससे बोली, रोहन, तू पागल है क्या? ऐसे उठकर क्यों चला आया वहाँ से? कैसा लगा होगा कीर्ति को और उसके पापा को भी?
अच्छा उन लोगों की परवाह है तुम्हें, और अपने भाई की बिल्कुल भी नहीं। दीदी, यहाँ लाने से पहले कम से कम लड़की की फ़ोटो तो मंगवा लेनी चाहिए थी तुम्हें। ऐसी काली कलूटी लड़की से मैं कभी शादी नहीं करूँगा। जाओ, जल्दी पापा को बुलाकर लाओ, मुझे घर जाना है।
जरा ठंडे दिमाग से सोच रोहन, कीर्ति कोई साधारण लड़की नहीं है। तुझे याद है तेरे जीजा जी की कंपनी पर वो फ्रॉड का केस हो गया था? उस केस को कीर्ति के पापा ही लड़ रहे थे। देख रोहन, बात साफ़ है, अगर तेरी और कीर्ति की शादी नहीं हुई तो उसके पापा कभी इस केस को नहीं छोड़ेंगे और फिर तेरे जीजा जी उन्हें कोई नहीं बचा पाएगा।
अच्छा तो ये बात है, तुम जीजा जी को बचाने के लिए मुझे बलि का बकरा बनाना चाहती हो।
नहीं पागल, तुझे बलि का बकरा नहीं बल्कि इस करोड़ों की प्रॉपर्टी का वारिस बनाना चाह रही हूं मैं। कीर्ति अपने पापा की इकलौती संतान है। जरा देख एक बार पलट कर इस आलीशान बंगले को देख और फिर बोल, क्या है तेरा फैसला? रोहन को अपनी बहन का इशारा समझ आ गया था। अब उसकी नजर कीर्ति के दबे हुए रंग से ज्यादा उसके पापा की दौलत को देख रही थी, जिसके लालच में आकर उसने आखिरकार अपना फैसला बदल दिया और कीर्ति से शादी कर ली। जैसी कि उम्मीद थी, कीर्ति के पापा ने दान दहेज के रूप में रोहन और उसके परिवार को बहुत कुछ दिया, लेकिन इस सब के बाद भी कीर्ति को रोहन से वो प्यार नहीं मिला जिसकी वो हकदार थी। सुनिए, पापा ने हम दोनों के लिए स्विट्जरलैंड की टिकट्स भेजी हैं, हमें परसों निकलना है।
क्या परसों? आ, नहीं, पॉसिबल नहीं है। शादी की वजह से पहले ही काफी छुट्टियां हो चुकी हैं। तुम ये टिकट्स कैंसिल करवा दो और अपने पापा को मेरी तरफ से सॉरी भी बोल देना।
ये तो बस शुरुआत थी, साथ में घूमना फिरना तो दूर की बात है। रोहन ने कभी भी कीर्ति की तरफ प्यार से देखा तक नहीं। कीर्ति को सच का एहसास हो गया था, लेकिन फिर भी वो चुप रही। उसकी लॉ की पढ़ाई पूरी हो चुकी थी, लेकिन फिर भी उसने घर संभालने का ही फैसला किया। असल में वो रोहन को खुश करने की पूरी कोशिश कर रही थी। ये लीजिए आलू के पराठे, आपको बहुत पसंद है ना?
हाँ, मगर सिर्फ मम्मी के हाथों से बने। वैसे भी मुझे अभी भूख नहीं है। तुम ये ले जाओ, मैं ऑफिस में कुछ खा लूंगा।
एक बार खाकर तो देखिए, मैंने बहुत प्यार से बनाए हैं आपके लिए।
उफ, मुझे ये समझ में नहीं आता कि तुम सच में इतनी बेवकूफ हो या बेवकूफ होने का नाटक कर रही हो। तुम्हें समझ में नहीं आता क्या? मुझे ना तुम में इंटरेस्ट है और ना ही तुम्हारे बनाए हुए इस पराठों में।
अगर ऐसा है तो आपने मुझसे शादी क्यों की? बोलिए, आप पर कोई दबाव था क्या?
बस ऐसा ही समझ लो तुम, और ये भी समझ लो कि तुम और मैं बस दुनिया में सामने साथ हैं। असल में ऐसा कभी नहीं होगा।
इतना कहकर रोहन वहां से चला गया, लेकिन कीर्ति काफी देर तक वहीं खड़ी रोती रही। उसके सारे सपने पूरी तरह से टूट गए थे। वो चाहती तो ये सब कुछ अपने पापा को बताकर रोहन को सबक सिखा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। वो अपने और रोहन के रिश्ते को वो हर मौका देना चाहती थी जिससे सब कुछ ठीक हो सके, लेकिन रोहन की सोच बहुत अलग थी। वो अपने दिल और दिमाग से अब भी शादीशुदा नहीं था। एक्सक्यूज मी मिस्टर रोहन। उस लड़की का नाम शनाया था जो रोहन की नई असिस्टेंट अपॉइंट की गई थी। दूध सी सफेद शनाया को देखते ही रोहन उसका दीवाना हो गया। Hello mister Rohan. Hello,
ये यस यस सॉरी जी जी हाँ मैं ही रोहन हूँ।
nice to meet you. I am Shanaya, आपकी नई असिस्टेंट। अब से हम साथ ही रहेंगे।
मेरा मतलब है कि साथ काम करेंगे।
Oh wow, you are most welcome, yeah please come this side.
Rohan ने शनाया के लिए अपने केबिन के साथ साथ अपने दिल का रास्ता भी खोल दिया था। बहुत ही कम वक्त में दोनों के बीच काफी गहरी दोस्ती हो गई और फिर ये रिश्ता दोस्ती से भी आगे बढ़ने लगा। ओ रोहन, सच में तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना is like most amazing thing in my life. काश हम ऐसे ही सारी जिंदगी साथ बिता पाते।
क्यों नहीं डार्लिंग, ऐसा बिल्कुल होगा। मैं बहुत जल्दी तुमसे शादी करूंगा।
लेकिन उस कीर्ति का क्या जो तुम्हारे और मेरे बीच दीवार बनकर खड़ी है? उसके रहते हम कैसे साथ रहेंगे?
तुम उसकी चिंता बिल्कुल मत करो। एक बार उसके पापा अपनी सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दें, फिर उसे धक्के मारकर मैं अपने घर और जिंदगी दोनों से बाहर निकाल दूंगा।
रोहन के इरादों की भनक कीर्ति को बिल्कुल भी नहीं थी। वो तो किसी भी तरह से अपने और रोहन के रिश्ते को बचाने की कोशिश में लगी थी। फिर एक दिन अचानक खबर आई कि कीर्ति के पापा नहीं रहे। चौंकाने वाली बात यह थी कि मरने से पहले उन्होंने अपनी सारी प्रॉपर्टी एक चैरिटेबल ट्रस्ट के नाम कर दी थी। असल में ये कीर्ति की ही मर्जी थी। अपने पिता की मौत के गम में कीर्ति का रो रो कर बुरा हाल था, लेकिन रोहन गुस्से से पागल हुआ जा रहा था।
एक बात बता, जब तेरे बाप को सब कुछ दान में ही देना था तो क्यों तुझे मेरे माथे मड़ा उसने, हैं?
खबरदार, मेरे पापा के बारे में तमीज से बात करो। उन्होंने जो किया मेरे कहने पर ही किया। जब आप मुझे नहीं अपना सकते तो मेरे पापा की प्रॉपर्टी कैसे रख सकते हो? कीर्ति की बात सुनकर रोहन ने एक जोरदार थप्पड़ कीर्ति के गाल पर जड़ दिया। उस थप्पड़ की गूंज और तकलीफ तो कीर्ति ने किसी तरह बर्दाश्त कर ली, लेकिन अब जो उसके साथ होने वाला था वो उसके बर्दाश्त के बाहर था। रोहन अगले ही दिन शनाया को अपने साथ अपने घर ले आया और अपने माता पिता से बोला,
मम्मी पापा, ये शनाया है, हम दोनों परसों शादी करने वाले हैं। रोहन, ये क्या बकवास है? तुम्हारी पत्नी कीर्ति है, भूल गए क्या? नहीं पापा, वो मेरी पत्नी नहीं, सिर्फ एक बोझ है जिसे दीदी की खातिर मैंने अपने सिर पर उठा लिया। लेकिन अब बस, मैं इस काली कलोटी की मनहूस शक्ल और नहीं देख सकता। इससे कह दो कि चुपचाप यहां से चली जाए, वरना धक्के देकर बाहर निकालने में बहुत तमाशा होगा।
रोहन के माता पिता ने उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन अब इस सब की जरूरत नहीं थी, क्योंकि अब पानी सिर से ऊपर जा चुका था। अपनी सौतन को सामने खड़ा देखकर कीर्ति के सब्र का बांध टूट गया और वो बिना कुछ कहे अपना सामान लेकर खुद ही वहां से चली गई। कीर्ति कहाँ गई, कैसे गई, इस बारे में रोहन ने कभी जानने की कोशिश नहीं की और बिना देर किए शनाया से शादी कर ली।
कुछ दिनों तक तो सब कुछ ठीक ठाक चला, लेकिन फिर
शनाया, उठो यार, मम्मी पापा कितनी बार पूछ चुके हैं। जाकर ब्रेकफास्ट रेडी कर दो सबके लिए।
ओ गॉड, रोहन अपने मम्मी पापा को बोलो कि मैं उनकी नौकर नहीं हूँ। अगर भूख लगी है तो खुद कुछ बनाकर खा ले। मुझे अभी और सोना है।
शनाया, ये क्या बोल रही हो तुम? मैं शुरू से इग्नोर कर रहा हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि तुम जो चाहो वो करोगी। तुम इस घर की बहू हो। घर संभालना और सबका ख्याल रखना तुम्हारी ज़िम्मेदारी है, जैसे कीर्ति किया करती थी।
क्या कहा तुमने? वो कीर्ति, उसकी और मेरी बराबरी तुम कर भी कैसे सकते हो रोहन? एक मिनट, कहीं ऐसा तो नहीं जैसे उससे तुम्हारा मन भर गया था वैसे ही अब मुझसे भी मन भर गया है। ओके, पर एक बात अच्छे से समझ लो रोहन, वाकई मेरी और उस कीर्ति की कोई बराबरी नहीं है। वो तो बहुत आसानी से तुम्हें छोड़कर चली गई, पर मैं ऐसे नहीं जाऊंगी। रोहन और शनाया के बीच हर रोज झगड़े होने लगे थे, जिसके बाद रोहन को हर पल कीर्ति की याद आ रही थी। उसने कीर्ति को ढूंढने की बहुत कोशिश की, पर वो उसे कहीं नहीं मिली। फिर एक दिन, माय लॉर्ड, ये आदमी मुझ पर बहुत अत्याचार करता है। इसके माँ बाप भी मुझे सारा दिन खरी खोटी सुनाते हैं। भगवान के लिए मुझे इससे तलाक दिलवा दीजिए, लेकिन वो सब भी जो मेरा हक है। <laughs>
मिस्टर रोहन, आपकी तरफ़ से वकील कौन है? कोई नहीं है सर, मेरे पास वकील करने के लिए पैसे ही नहीं है। इस औरत ने मुझे बर्बाद कर दिया है, मुझे कहीं का नहीं छोड़ा इसने।
ये कहकर रोहन फूट फूट कर रोने लगता है। तभी कोर्ट रूम में काला कोट पहने कीर्ति दाखिल होती है और जज से कहती है, योर ऑनर, मैं कीर्ति, मैं हूं इनकी वकील। मेरे पास इस बात के पूरे सबूत हैं कि असल में इन दोनों की शादी ही गैर कानूनी थी, इसलिए अब तलाक का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। क्यों, मैं ठीक कह रही हूं ना मिस्टर रोहन? कीर्ति को सामने देखकर रोहन कह तो कुछ नहीं सका, लेकिन उसकी आंखों से बहते आंसू बहुत कुछ बयां कर रहे थे। उसके अंदर का पछतावा भी और कीर्ति के लिए पहली बार महसूस हो रहा प्यार भी।